ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋ ਗਈ, ਡਾਕਟਰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਗੋਲੀ ਖਾਓ। ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ ਕਬ ਤੱਕ ਖਾਓ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਖਾਓ। बुखार, बुखार, जुकाम, खांसी, फोड़ा, फुंसी, उल्टी और दस्त, ये सब मित्र हैं। ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਾ hiims hospital ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹਿਮਸ। ਹਿਮਸ ਦੀ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਕੀ ਹੈ? Hospital and institute of integrated medical sciences, मतलब ਐਲੋਪੈਥੀ ਵੀ, ਆਯੁਰਵੇਦ ਵੀ, ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਵੀ, ਨੈਚੁਰੋਪੈਥੀ ਵੀ, ਪੰਚਕਰਮਾ ਵੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਰੀ ਪੈਥੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ।
ਜੀ। ਜੀ। ਪਰ ਆਚਾਰਿਆ ਜੀ, ਅ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਥੇ ਹਿਮਸ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੈਸਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਲੀਵਰ ਫੇਲ ਹੋਣ ਦਾ, ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ ਹੋਣ ਦਾ?
ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਓਵਰ ਯੂਜ਼। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੀਪੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਚਾਚਾ, ਮਾਮਾ, ਤਾਊ, ਮੰਮੀ, ਡੈਡੀ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੀਪੀ ਜਾਂ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋਊਗਾ ਪੱਕਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਲੱਭੋਗੇ ਤਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋ ਗਈ, ਡਾਕਟਰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਗੋਲੀ ਖਾਓ। ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ ਕਬ ਤੱਕ ਖਾਓ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਖਾਓ। ਤੇ ਉਹ ਗੋਲੀ ਖਾਈ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਖਾਈ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਜਿਵੇਂ थायराइड की गोली लोग कई साल से खा रहे हैं, पेन किलर्स लोग कई साल से खा रहे हैं, बीपी की गोली कई साल से खा रहे हैं। कोई भी गोली अगर आप लगातार खाओगे तो हमारी किडनी सप्रेस होती है उसके साइड इफेक्ट की वजह से, नंबर एक। नंबर दो, जो लोगों को बुखार चढ़ता है, जैसे आपको बुखार चढ़ेगा आप क्या करोगे?
मेडिसिन।
बुखार हमारा मित्र है मैडम, मेडिसिन क्यों? कोई स्कूल कॉलेज क्यों नहीं सिखा रहा बुखार मित्र है? बुखार जब आएगा आपके भले के लिए आया। बुखार चढ़ा मतलब बॉडी चाहती है अंदर कोई वायरस बैक्टीरिया है, कोई पैथोजन है जिसको बॉडी ने न्यूट्रल करना है, हराना है, उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनानी है।
जी।
तो बॉडी क्या करती है, उसके खिलाफ शक्ति बढ़ाने के लिए टेम्परेचर बढ़ाती है। ये बॉडी मैंने बोला ना भगवान है, तो भगवान ने खुद बुखार चढ़ाया ना, तो भले के लिए चढ़ाया। आप गोली लेके उतार दोगे। मैं आपको पेशेंट मिलवा देता हूं जिसने बुखार हुआ, गोली खाई और पंद्रह दिन बाद चेक कराया, किडनी फेल हो गई। मैं आपको पेशेंट मिलवाता हूं, बुखार हुआ, गोली खाई, थोड़े दिन बाद कैंसर हो गया। मतलब बुखार मित्र है, इसको उतारना नहीं चाहिए। अब आप ये सवाल पूछो, फिर बुखार हो तो करना क्या चाहिए?
या सोल्यूशन क्या है उस चीज का?
देखो, बुखार, बुखार, जुकाम, खांसी, फोड़ा, फुंसी, उल्टी और दस्त, ये सब मित्र हैं।
जी।
मतलब उल्टी भी मित्र है, दस्त भी मित्र है, फोड़ा फुंसी भी मित्र है और बुखार भी मित्र है, जुकाम भी मित्र है। बेसिकली मित्र कैसे हैं? ये हमारे भला करते हैं। जैसे आपको जुकाम लग गया तो बॉडी क्या कर रही है, आपके लंग्स में कोई टॉक्सिन जमा ना हो जाए, बॉडी नाक के रास्ते बाहर निकाल रही है।
जी।
जैसे आपको छींक आती है, बॉडी खुद करती है, छींक लाती है। मतलब कोई वायरस बॉडी में या धूल का कण बॉडी में घुसने की कोशिश कर रहा था, बॉडी ने कहा नहीं तू मुझे नहीं चाहिए, एक प्रेशर से, एक स्पीड से उसको फेंका ताकि वो, और छींक की स्पीड लगभग 120 मील प्रति घंटा होती है। तो इतनी स्पीड से छींक क्यों आ रही है? ताकि वायरस दूर चला जाए मुझसे। मेरी बॉडी ने खुद की है ना छींक मारी।
जी।
जैसे अभी आप मुझसे बात कर रहे हो, आपकी पलकें झपक रही हैं, मेरी पलकें झपक रही है, दस मिनट तक पलकें मत झपकाना अपनी, आपको पता है आप अंधे हो जाओगे।
पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है।
हाँ, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये झपकती अपने आप क्यों है? क्योंकि मेरी आंख के ऊपर की जो पुतली है, इसके ऊपर जो लेंस है, इसके ऊपर जो मेरा फ्लूइड है, उस फ्लूइड को बनाए रखने के लिए, और जैसे गाड़ी का शीशा वाइपर साफ करता है, इस वातावरण में बैक्टीरिया है, वायरस है, मिट्टी है, फंगी है, इन्फेक्शन घूम रहे हैं, धूल घूम रही है, आपकी मेरी डेड सेल्स घूम रही हैं, तो ये आंखों पे भी लग रही हैं। तो बॉडी क्या कर रही है, बार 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 इसको चमक चमक साफ कर रही है, क्योंकि आंख खराब हो जाएगी। तो मतलब भगवान ने एक सयाना सिस्टम बना रखा है। जैसे मैं आपको बॉडी सयानी है साबित कर देता हूं। जैसे हम रात को सोते हैं, सुबह हमारी नींद खुल जाती है तो हम यूरिन के लिए जाते हैं। ऐसा भी तो हो सकता है बॉडी उसको रात को ही निकाल देती है, अपने आप ही बिस्तर गिल्ला कर देते हैं, जैसे बच्चे करते हैं, पेशाब निकल जाता है, लेकिन नहीं निकलता। बॉडी सियानी है, बॉडी आपको उठाती है, उठ पुत्र जाके बाथरूम जाके आ, उठ पुत्र जाके टॉयलेट जाके आ। कहने का मतलब यह है कि बॉडी सारा कुछ हमारे भले के लिए करती है, बॉडी हमें बचाने के लिए सब कुछ करती है। आपने एक सवाल पूछा था, जो आपने एक सवाल अभी क्या पूछा था मेरे से?
मेरा मेरा सवाल यही था आचार्य जी कि आपके पास जो पेशेंट्स आ रहे हैं, आप लोग चेकअप करते हो, तो मैक्सिमम रीजन क्या पाया जाता है? यही पाया जाता है कि मेडिसिन की वजह से ही किडनी लीवर्स फेल हो रहे हैं।
मेडिसिन की वजह से, over use of medicine, side effect of medicine, stress, हमारी हैबिट्स जो बिगड़ी हुई हैं। देखो दुनिया में कोई भी जानवर, कोई भी चिड़िया, तोता, कबूतर, आप कभी देखना सूरज डूबने के बाद खाना नहीं खाता, जापानी भी नहीं खाते, लेकिन इंसान ही एक ऐसा जानवर है, इसको रात को 11 बजे पूछो शाही पनीर, हाँ जी, परोठा जी, सुखदेव के ढाबे पे चले जाओ अपना दिल्ली के पास, रात को 2 बजे लोग भटूरे छोले खा रहे हैं, शादी में जाके लोग 500 रुपये दे रहे हैं, दो दो हज़ार का खा रहे हैं। अच्छा 8 बजे पहुंच रहे हैं सूप, सवा आठ भल्ले, साढ़े आठ पापड़ी, पौने नौ चाउमीन, सवा नौ मंचूरियन, साढ़े नौ मलाई कोफ्ता, पौने दस बजे कोई रोटियां, फिर सवा दस बजे कोई कॉफ़ी, फिर साढ़े दस बजे कोई आइसक्रीम, फिर पौने दस ग्यारह बजे कोई पान, फिर कोई कॉफ़ी, फिर आइसक्रीम, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक यहाँ तक भर लेते हैं। अच्छा बीच में कोई दूध का गिलास टपता है वो डाल लेते हैं, कोई जलजीरा वाला टपता है वो भी डाल लेते हैं, बीच में फ्रूट भी खा लेते हैं, बीच में सलाद भी खा लेते हैं। मतलब खाई जा रहे हैं, खाई जा रहे हैं, खाई जा रहे हैं, कुछ नहीं सोच रहे मेरे लीवर पे क्या बीत रही होगी। आपकी एक जेब होगी, उसमें कितना सामान भर सकते हो, भरते जाओगे भरते जाओगे भरते जाओगे भरते जाओगे, अल्टीमेटली फूल फूल के सूज जाएगी। अच्छा बॉडी फिर परेशान होके क्या करती है, कई बार सुबह पोटियां लगा देती है, कई बार उल्टियां लगा देती है। तो बॉडी सियानी है, बॉडी को पता है गंद है, लेकिन हम चले जाते हैं सौ करोड़ बड़े डॉक्टर के पास, वो क्या बोलता है, पोटियां लग गई, डायरिया हो गया, लूज मोशन हो गया, इसको रोक लो, गोली ले लो। क्यों भाई, हीरे मोती निकल रहे हैं जो रोक लो, गंद निकल रहा है भाई, निकलने दो ना। ग्लूकोज की बोतल लगा देंगे, अच्छा डॉक्टर साहब कमजोरी महसूस हो रही है, अच्छा मैं ग्लूकोज लगा देता हूँ, सलाइन वाटर चढ़ा देता हूँ। अरे भाई कमजोरी लग रही है तो रेस्ट कर लेना 2 घंटे, ग्लूकोज क्यों लगवाया, और वो भी सीधा ब्लड में डाल दिया आपने।
आपकी बॉडी में ग्लूकोज जाता है ना तो बॉडी उसको पहले डाइजेस्ट करके उसमें एंजाइम्स मिक्स करके ब्लड में जाती है, लेकिन आप ग्लूकोज सीधा ब्लड में डाल देते हो। कितना बड़ा धोखा कर रहे हो आप बॉडी के साथ। इसीलिए किडनियां फेल हो रही हैं, लीवर फेल हो रहे हैं, कैंसर हो रहा है, थैलीसीमिया हो रही है। कहने का मतलब ये है कि इंसान के अंदर डॉक्टर बैठा हुआ है। जैसे उदाहरण के तौर पे एक सड़क कूटने, एक सड़क बन रही है, वहां एक लेडी काम कर रही है, पत्थर लेके तोड़ रही है और प्रेग्नेंट है, उसको दर्द उठी, वही लोगों ने चद्दर चुद्दर ओढ़ के उसके बच्चा पैदा करा दिया, वो सवेरे फिर पत्थर तोड़ रही थी। तो बताओ वो स्वस्थ हुई कि हमारे घर वाली लेडी स्वस्थ हुई? जो एक बच्चा पैदा करके खड़क जाती हैं, दस दस दिन बिस्तर से हिलती नहीं, फिर कहती, सारी जिंदगी कहती मेरी टांगें दुख रही हैं, बच्चा भी करती हैं तो सिजेरियन से करती हैं। कहने का मतलब यह शरीरों में जान नहीं है, क्योंकि हम गलत खा रहे हैं, हम pizza, burger, fast food, junk food खा रहे हैं। अच्छा, फास्ट फूड भी वर्ड गलत है, एक्चुअली जंक फूड खा रहे हैं। फास्ट फूड तो अच्छा है, फास्ट फूड क्या है, केला फास्ट फूड है, अमरूद फास्ट फूड है, सेब फास्ट फूड है, फास्ट फूड तो वो है, लेकिन हमने क्या बोला, मैगी को फास्ट फूड बोला, फास्ट फूड बोल दिया, जबकि फास्ट फूड क्या है, केला छिला मुंह में, आम छिला मुंह में, अद-, अमरूद छिला मुंह में, तो भैया वो था ना फास्ट फूड।
हमने जंक फूड को फास्ट फूड बना
तो, तो कहने का मतलब आज बड़ी से बड़ी बीमारी अगर कोई दुनिया में ठीक कर सकता है तो वो एक ही आदमी है, और वो आपको शीशा देखने में नजर आएगा। मतलब आप शीशा देखो उसमें नजर आएगा, वो आदमी आपको ठीक कर सकता है। तो शीशे में कौन नजर आएगा?
अच्छा, जैसे ऑफ कोर्स हम खुद ही
यानी कि हम खुद, हमारे में शक्ति है अपने आप को ठीक करने की, हम सिर्फ आपकी मदद करते हैं माहौल पैदा करने में।
हम जैसे जिक्र कर रहे थे, बुखार हो गया, मेडिसिन नहीं लेनी तो हम रिकवर कैसे होंगे?
ठीक है जी, बिल्कुल आपका बहुत अच्छा सवाल है। अब सुनो, बुखार हो गया तो क्या करना है? जब भी बुखार, जुकाम, खांसी अगर कुछ हो जाता है तो आपको अपने घुटने जितना, घुटने तक बाल्टी में पांव डुबोने हैं पानी में, गर्म पानी में, कम से कम 40 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना है, और उसमें अपना ये घुटने तक का पांव डुबो के बैठ जाना है, और एक बाल्टी में गर्म पानी साथ में भर लेना है। जैसे ये पानी ठंडा लगे तो इसका पानी गिराते जाना है, गर्म डालते जाना है। मतलब गर्म पानी में आधे घंटे से एक घंटे तक पैरों को मेंटेन करना है। साथ में चाय जैसा उबलता हुआ गर्म गर्म पानी घुट घुट करके पीना है। यानी कि मैंने बॉडी को और गर्मी दी, बॉडी ने गर्मी चढ़ाई ना, तो मैंने इससे क्या करा, और गर्मी दी, मतलब मैंने बॉडी को एक डिग्री टेम्परेचर और दे दिया, दो डिग्री टेम्परेचर और दे दिया, इससे बढ़ेगा ना मेरा टेम्परेचर। तो हुआ क्या, बॉडी का पर्पस सॉल्व हो गया जिसके लिए बॉडी टेम्परेचर बढ़ा रही थी, वायरस को, बैक्टीरिया को न्यूट्रलाइज कर रही थी। तो 90% पेशेंट का तो एक ही बार में सेट हो जाएगा बुखार, दोबारा उतर जाएगा एक दिन में ही, दो घंटे में ही, जबकि आपको पांच दिन लगते हैं वैसे रूटीन में। दवाई खाओ तो भी पांच दिन लगते हैं, नहीं खाओ तो भी पांच दिन लगते हैं। दूसरा, अगर किसी का एक बार में नहीं उतर रहा तो यही यही सुबह और शाम कर लो, फिर अगले दिन दोबारा कर लो। और दूसरा परहेज क्या है, तीन दिन तक खाना नहीं खाना, मतलब पका हुआ भोजन नहीं खाना। खाना मतलब पका हुआ भोजन या कोई भी पदार्थ जो जानवर से आ रहा है, जैसे दूध, अंडा, नॉनवेज, दाल, रोटी, चावल, ये नहीं खाना। खाना क्या है? नेचुरल फ़ूड, सैलड।
आप टोटली उल्टा बोल रहे हो। डॉक्टर्स हमेशा एडवाइस करते हैं कि अगर आपको कोई बीमारी हुई तो आप जितना ज़्यादा खाओगे उतनी जल्दी आप उसको हील कर पाओगे।
मैडम फिर वो डॉक्टर कौन से है? वही बात है ना, अंग्रेज डॉक्टर जो भारतीय डॉक्टर नहीं है। ये जो मैं बोल रहा हूं ना, ये हमारे शास्त्रों में, हमारे ग्रंथों में, हमारे वेदों में, हमारी गीता में, हमारी रामायण में, महाभारत में लिखा हुआ है और हम रोज कर रहे हैं अपने। अच्छा, आपने पूछा आप हॉस्पिटल में पेशेंट कैसे ठीक कर रहे हो, ऐसे ही कर रहे हैं और पेशेंट ठीक हो रहे हैं। आयुर्वेद कहता है, अच्छा एक बात बताओ, हमारे अंदर एक तत्व है जिसके निकलने से हम मर जाते हैं, वो क्या तत्व है बेसिकली, जिसको हम बोलते हैं आत्मा।
आत्मा
अच्छा, और हम बोलते हैं आत्मा को विलीन किसमें होना है? परमात्मा। परम मतलब सबसे बड़ी शक्ति दुनिया की, जिसको बोलते हैं परमात्मा, यानी कि परम, परम मतलब सबसे बड़ा, जैसे परम शक्तिशाली, परमवीर चक्र सुना होगा। ऐसे आयुर्वेद कहता है लंघन परम औषधम, लंघन परम औषधम, यानी कि उपवास ही दुनिया की सबसे बड़ी औषधि है, यानी कि सर्वश्रेष्ठ औषधि, यानी कि लंघन। 2016 में जो नोबेल प्राइज मिला है वो मिला है योशिनोरी ओसुमी को, जो कि जापानीज साइंटिस्ट है। किस बात पे मिला? ऑटोफेजी। ऑटोफेजी मतलब आपको 16 घंटे, 14 घंटे, 18 घंटे कुछ नहीं खाना, बॉडी को खाली छोड़ना है, तो बॉडी के अच्छे सेल्स बुरे सेल्स को खुद ही खा जाएंगे, भूख लगेगी तो, यानी कि लंघन परम औषधम। अच्छा, आप गाड़ी चला रहे हो, चलाए जा रहे हो, चलाए जा रहे हो, चलाए जा रहे हो, गर्म हो गई तो क्या करोगे?
गाड़ी रोकेंगे ऑफ कोर्स, या उसमें पानी डालेंगे।
ठंडी करोगे, ठंडी करोगे।
हाँ
ऐसे ही बॉडी को आप सुबह सात बजे आपने चाय पी, दो बिस्किट खाए, नौ बजे आपने नाश्ता करा, ग्यारह बजे आपने फिर चाय पी, दो बजे आपने लंच करा, शाम को फिर आपने स्नैक्स ली, रात को फिर डिनर लगा, फिर उसके बाद सोते टाइम दूध का गिलास पिया। आप पूरा दिन बॉडी को यूज कर रहे हो। आपको कि बॉडी कैसे यूज हो रही है? मेरा मुंह यूज हो रहा है। भगवान ने गलती कर रखी है बहुत बड़ी, यहां पे ना शीशा नहीं लगाया आर पार देखने वाला। आपने ग्यारह बजे खाया और आपको तीन बजे दोबारा खाना खाने के लिए बोल दिया, आपको देखना था पहले वाला कहां घूम रहा है अभी। तो ये गलती भगवान ने गलती कर दी, शीशा दिखना चाहिए था आर पार वाला। एक खाने को हजम होने में मैडम छह से आठ घंटे लगते हैं।
तो आपके अकॉर्डिंग खाने का सही समय क्या है?
हम बचपन से अगर सुनते आए हैं ना तो सुनते हैं दो वक्त की रोटी। आयुर्वेद कहता है जो एक बार खाए वो योगी, जो दो बार खाए वो भोगी, और जो तीन बार खाए वो रोगी। और हम खा रहे हैं सात बार तो हो गए महारोगी, तो हो ही रहे हैं। तो आयुर्वेद कहता है दो बार खाओ, तो हम कहते हैं सुबह नौ दस बजे खाओ और शाम को पांच छह बजे खाओ। ये लंच ब्रेकफास्ट डिनर हमारा कंसेप्ट नहीं है, ये अंग्रेजों का कंसेप्ट है, कृपया इसको छोड़ दो।
जी चलिए आचार्य जी, आपकी पर्सनल लाइफ से जुड़ा भी सवाल पूछते हैं। आपने इतना कुछ बता दिया, पेशेंट्स को हील करने का आपने बता दिया कि खुद ही जो पेशेंट है अपने आप को हील कर पाता है। आप इसमें आयुर्वेद में आए कैसे?
देखिए, मैं आपको सच्चाई बताऊं तो बचपन में जब मैं 15, 16, 17 साल का हुआ, जब मैंने होश संभाला तो मैंने नोटिस करा कि मैं बहुत बीमार रहता था पूरे घर में अपने। मतलब मैं अपने पूरे परिवार का सबसे बीमार बच्चा था। ये नहीं इवन कि मेरी मम्मी भी परेशान थी। कई डॉक्टरों से मुझे दवाई खिलाई थी, मेरा हीमोग्लोबिन कम था, मेरे को हर तीन चार महीने में जॉन्डिस हो जाता था, निमोनिया हो जाता था, इवन कि मुझे दवाई खानी पड़ती थी, कई बार एडमिट भी होना पड़ता था, इतना कमज़ोर था मैं। इवन कि एक ज्योतिष के कहने पे मेरे को शनि की ढैया बताई और शनि दान बताया, तो मेरे को तराजू पे एक तरफ बिठाया और एक तरफ मेरे बराबर का वजन भी दान किया शनि वाले, जो शनिवार को जो डाकोत घर पे आते हैं, जो भिक्षा मांगते हैं, उसको किया, गेहूं दिया, काले तिल दिए, तिल दिए। तो मैं एक तरफ बैठा, मेरा वजन था उस टाइम बत्तीस किलो और जब मेरी ग्रेजुएशन के आसपास मेरा वजन था उनतालीस किलो। तो हुआ क्या, मैं इतना बीमार रहता था, मैं परेशान हो गया था। इवन कि मैं ये भी सोचता था आत्महत्या कर लो, इस ज़िंदगी में कुछ नहीं पड़ा। तो मेरे मौसा जी आयुर्वेदिक डॉक्टर थे, श्री गंगानगर राजस्थान में रहते थे। मैं उनके पास गया तीन महीने के लिए। गया तो एक महीने के लिए था, लेकिन मैंने वहाँ तीन महीने लगाए। वहाँ मेरा कायाकल्प हुआ आयुर्वेद की मदद से। पहली बार मुझे आयुर्वेद की शक्ति पता चली, आयुर्वेद समझ आया, जड़ी बूटियां समझ आई, खाने पीने का सिस्टम समझ आया। और वहाँ मैंने मेरे मौसा जी जो डॉक्टर थे उनको पास रह के देखा कि सारी दुनिया शुगर का मरीज भी ठीक हो रहा है, बीपी का मरीज भी ठीक हो रहा है, इवन कि उनको खुद को हार्ट प्रॉब्लम थी और उन्होंने आयुर्वेद से रिवर्स करी उसको। फिर वहाँ पे मैंने उनके पास ही रहना शुरू कर दिया, वहीं पे अपनी पढ़ाई शुरू कर दी आगे की, करता गया करता गया, पढ़ाई होती गई, करता गया, लोगों से मिलता गया, एक्सपीरियंस बढ़ता गया। ऐसे करते करते आज मुझे पूरे सत्ताईस साल हो गए। सत्ताईस साल से मैं इसी Ayurveda, health, naturopathy, exercise, yoga और मेडिटेशन और डाइट के फील्ड में हूँ। इसी की पढ़ाई कर रहा हूँ, इसी में ही कोर्सेज कर रहा हूँ, इसी में पढ़ा रहा हूँ, इसी में डॉक्टर्स के साथ काम करके पूरी दुनिया को स्वस्थ बनाने के लिए इस दिशा में काम कर रहा हूँ।
तो सत्ताईस साल से आप काम कर रहे हैं, जैसे आपने hiims का भी हम जिक्र कर रहे हैं कि वहाँ पे आप लोगों को सिर्फ गाइड करते हो कि लाइफस्टाइल चेंज करो, खाना पीना चेंज करो, इसके अलावा कोई जड़ी बूटी, कोई दवाई कुछ देते हैं आप या सिर्फ ये गाइडेंस ही?
नहीं, जड़ी बूटियां देते हैं, दवाई देते हैं जिसको ज़रूरत होती है।
जी।
और हम अपने hiims hospital में जो भी पेशेंट एडमिट होते हैं उनका दवाई का कोई चार्ज नहीं लेते, सब फ्री होता है। जो भी जड़ी बूटियां, जो भी दवाइयाँ, कोई काढ़े, कोई चटनियाँ कुछ देते हैं तो फ्री देते हैं। और पेशेंट को गाइड ज़्यादा करते हैं, डाइट चार्ट, क्या खाएं क्या नहीं खाएं। हम ना दो चीज़ सिखाते हैं, भोजन और खाना, ये दो अलग बातें हैं।
जी।
आप बोलोगे खाना और भोजन तो एक ही है। खाना मतलब वो जो इंसान बनाता है, भोजन मतलब वो जो भगवान बनाता है। तो हम कहते हैं जब बीमार पड़ो तो खाना छोड़ दो, भोजन बढ़ा दो। जैसे जानवर क्या करते हैं, बीमार पड़ते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं और क्या करते हैं, घास खाते हैं, रेस्ट करते हैं, धूप सेकते हैं।
जी।
वही हम पेशेंट को कराते हैं। हम हरी सब्जियां खिलाते हैं, फ्रूट्स खिलाते हैं, कई तरह के जूसेस पिलाते हैं, नारियल पानी, कुछ जड़ी बूटियां, कुछ काढ़े देते हैं, नंगे पांव घास पे घूमने को बोलते हैं, अर्थिंग की बात करते हैं, मतलब हम बोलते हैं धरती से जुड़ो, लिविंग वाटर पिलाते हैं, जैसे झरने का पानी होता है ना, उस तरह हम लिविंग वाटर खुद बनाना सिखाते हैं। इसके अलावा हम उनको हॉबीज़ पे काम करते हैं, उनको खुश रहने की बात करते हैं। जैसे आपकी हॉबी क्या है?
अभी तो कुछ हॉबी रह ही नहीं गई है।
वैसे फिर भी क्या हॉबी थी?
मैं I want to be a good journalist, that's it.
Good journal, यानी कि लिखना पसंद है आपको और इंटरव्यू लेना पसंद है।
Yeah of course.
तो जो भी हमारे पास पेशेंट आता है उसकी हॉबी पूछते हैं और उसको बोलते हैं अपनी हॉबी पे काम कर। होता क्या है, जब पेशेंट अपनी हॉबी पे काम करता है ना, कोई ड्राइंग करता है, कोई पेंटिंग करता है, कोई शतरंज खेलता है, बॉडी हील हो जाती है, क्योंकि हॉबीज में आपका ब्रेन कंसंट्रेट होता है, आपके मन का पसंद काम हो गया वो। जैसे कुछ लोगों की हॉबीज होती हैं कुकिंग करना, तो पेशेंट आगे बोलता है मेरे को कुकिंग करनी पसंद है, तो हम बोलते हैं तू कुकिंग पसंद है ना, खाने का भी शौक है? कहता नहीं। तो मैं कहा बनाने का, पका के खिलाने का शौक है। हम बोलते हैं अपने शेफ के साथ लग जा और लोगों को पका पका के बना, नई नई चीजें सिखा, हमें भी सिखा और खुद भी सीख। तो ऐसे करके हम हॉबीज से, अर्थिंग से, लिविंग वाटर से, डाइट से, लाइफस्टाइल से और साथ में बॉडी के क्लीनिंग से। जैसे आयुर्वेद कहता है सर्वेषाणाम रोगाणाम निदानम कुपिता मला, मतलब सर्व रोग, दुनिया में जितने भी रोग हैं इनका निदान कुपित मल को निकाल दो, यानी कि बॉडी से टॉक्सिन्स निकाल दो, आपकी बॉडी स्वस्थ हो जाएगी, आयुर्वेद कहता है। तो हम बॉडी को डिटॉक्सिफाई करते हैं पंचकर्मा से। कुछ तरह की मसाजेज होती हैं, कुछ थेरेपीज होती हैं, एक गर्म पानी के टब में बिठाया जाता है, कुछ मतलब हेड डाउन टिल्ट है, सिर नीचे कर देते हैं, पैर ऊंचे कर देते हैं, ब्लड सर्कुलेशन ठीक करते हैं, उसको घास पे लेटने के लिए बोलते हैं। या जैसे आप गोवा जाते हो, मुंबई जाते हो, तो होटलों के बाहर एक ऐसे वाला झूला होता है, तो ऐसे वाला झूला हमारे हॉस्पिटल में थेरेपी है, इसको सी शेप पोस्चर बोलते हैं। तो उसको पोस्चरल मेडिसिन के अंदर काउंट करते हैं। मतलब पैरों से और सिर से ब्लड सर्कुलेशन पेट पे बढ़ गया आपका, उससे अपने आप ही आपकी बॉडी हील हो रही है। ऐसे ही उसको हम हंसना सिखाते हैं वहां पे, और उसको ना माफी मांगना सिखाते हैं। एक डायरी देते हैं हम, बोलते हैं लिखो तुमने बचपन से लेके आए तक किस किस का दिल दुखाया है, किस किस का चीटिंग करी है, किसी का नुकसान किया है, किसी को दुख दिया, माफी मांगो भगवान से। और फिर थैंकफुल रहो जिन जिन लोगों ने तुम्हारी मदद की है, थैंकफुल रहो भगवान के प्रति जिसने तुम्हें आज तक जैसे दिया। जैसे आपको मेरे पास देखने के लिए दो आंखें हैं, तो हम बोलेंगे थैंक यू बोलो आंखों का। अच्छा, पिछली बार आप अपने, आपने अपने सुंदर फेस के लिए किसको थैंक यू दिया था, पिछली बार कब दिया था?
अभी जस्ट कल ही खुद को
ओके, और सुंदर आंखों के लिए किसको दिया था?
ऑफ कोर्स गॉड।
तो हम रोज करवाते हैं, सुबह शाम दो दो तीन तीन बार, कि आप दिन भर थैंकफुल रहो, माफी मांगो। उससे होता क्या है, बॉडी का हीलिंग प्रोसेस बढ़ जाता है और बॉडी अपने आप ही किडनी जो सिकुड़ चुकी है, खराब हो चुकी है, उसको हील करना शुरू कर देता है। कि लीवर जो सिकुड़ चुका है, खराब हो चुका है, अपने आप ही हील होना शुरू हो जाता है। तो हम ये प्रोसेस सिखाते हैं। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर किसी को एकदम खड़े पैर अभी अभी आपके सामने किसी को हार्ट अटैक पड़ जाए तो क्या करोगे आप?
मेरा फर्स्ट तो कॉल डॉक्टर को जाएगा, हॉस्पिटल जाएगा, हम्म, एम्बुलेंस बुलाऊंगी।
डॉक्टर को कॉल करेगा, हॉस्पिटल को कॉल करोगे, एम्बुलेंस को कॉल करोगे। पांच मिनट नहीं आई, दस मिनट नहीं आई, पंद्रह मिनट नहीं आई, पच्चीस मिनट नहीं आई, क्या करोगे? अगर इसमें पेशेंट मर गया तो, जैसे के के मर गया, सिद्धार्थ शुक्ला की डेथ हो गई, इसके अलावा और दक्षिण के कई हीरो की डेथ हो गई, अभी राजू श्रीवास्तव को हॉस्पिटल लेके जाना पड़ गया हार्ट अटैक की वजह से, तो क्या करना चाहिए था उस टाइम पे? कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई डॉक्टर सिखा रहा है?
बिल्कुल
मैं आपको बताऊं, आप क्या करो, पेशेंट को बोलो कि ये कुर्सी पे ऊपर हूं मैं, कुर्सी पे नहीं, पेशेंट को जैसे किसी को भी हार्ट अटैक पड़े, सारे दर्शक देख लें, उसको जमीन पर ना सहारा देकर ऐसे बिठा दें, बस ऐसे बिठा दें। इसको बोलते हैं हार्ट सेफ पोजीशन। तो पहले कैसे बिठाना है? ऐसे, हार्ट सेफ पोजीशन। फिर उसको इतना बड़ा एक अदरक का टुकड़ा दे दें और उसको बोलो फटाफट चबाना शुरू कर। इतना चबा, इतना चबा, इतना चबा, जब तक आंखों से पानी ना आ जाए। जब आंखों से पानी आए ना, समझो बॉडी में नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन बढ़ गया, वैसोडाइलेशन शुरू हो गया, नसें खुलनी शुरू हो गई, तो आपका पेशेंट बच जाएगा हॉस्पिटल के आने तक, एम्बुलेंस के आने तक। और हो सकता है उसको डॉक्टर की जरूरत ना पड़े, नहीं तो हॉस्पिटल तो आसान से पहुंच जाएगा। ये इसको फर्स्ट एड बोलते हैं हम, क्योंकि ब्लॉकेज बॉडी को इमीडिएटली नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन मिल गया, ब्लास्ट हुआ नाइट्रिक ऑक्साइड का और बॉडी ने ब्लड सप्लाई कर दी, बढ़ा दी वहां पे। तो ऐसे ही छोटी छोटी चीजें हैं जो हम सिखाते हैं अपने हॉस्पिटल में। जैसे अगर आपका कोई पेशेंट बेहोश हो जाए तो क्या करोगे आप?
उसको सांस देने की कोशिश करेंगे।
हॉस्पिटल फोन करोगे, एम्बुलेंस को फोन करोगे और मर गया तो।
हाँ,
जैसे ही कोई बेहोश हो गया, उसका होठ आगे करके इस जगह पे जरा सी लाल मिर्च डाल दो, इमीडिएटली उसको होश आ जाएगा। करके देखो ना। मतलब छोटी छोटी बातें हम हॉस्पिटल में सिखाते हैं। एक मैं आपके चैनल के माध्यम से और बोलना चाहूंगा, जितने भी लोग इस चैनल को देख रहे हैं, आजकल सब लोग हेल्थ इंश्योरेंस कराते हैं ताकि मेरा पैसा ना लगे हॉस्पिटल में नजायज। जबकि आपको सच्चाई बताऊं, ये रिपोर्ट हो चुकी है, रिसर्च हो चुकी है कि हेल्थ इंश्योरेंस की वजह से लोग लुट रहे हैं। डॉक्टर लोग ज्यादा, मतलब लोग, उनका गलत इलाज हो रहा है, उनका नाजायज ऑपरेशन हो रहा है, क्योंकि डॉक्टर देखता है हेल्थ इंश्योरेंस है, दस लाख रुपए का पॉलिसी पैसे देगी, उसका कोई ऑपरेशन नहीं भी करना डॉक्टर कर देते हैं। ये रिपोर्ट्स भी मार्केट में आ चुकी हैं। मतलब हेल्थ इंश्योरेंस की वजह से लोगों का ज्यादा नुकसान हो रहा है। तो मैं लोगों को बोलता हूं, जब भी हेल्थ इंश्योरेंस कराने लगते हो तो जिससे भी करा रहे हो, या पॉलिसी बाजार से करा रहे हो या किसी एजेंट से करवा रहे हो, उसको बोलो मुझे हंड्रेड परसेंट आयुष कवर वाला हेल्थ इंश्योरेंस दे दे। कौन सा? हंड्रेड परसेंट आयुष कवर वाला। उसका फायदा वो एलोपैथी में भी चलता है और आयुर्वेद में भी चलता है, यानी कि हमारे सारे हॉस्पिटल्स में वो हेल्थ इंश्योरेंस भी चलता है, यानी कि पेशेंट का पैसा बच जाएगा जो हमारे हॉस्पिटल में लगने वाला था। तो कितनी बड़ी बात है देखो ये।
बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी, इतनी जानकारी आपने जो दी है, खासकर फर्स्ट एड के बारे में बोला गया तो लोग जो दर्शक हमारे देख रहे हैं उनको भी एडवाइस है कि एक बार खुद को भी देखें कि आप अपने आप को कैसे हील कर सकते हैं। जैसे कि आचार्य जी ने बताया कि आप खुद ही अपने डॉक्टर हैं, तो एक बारी आयुर्वेद पे भी ज़रूर भरोसा करके ज़रूर देखो। जो लोग नहीं भरोसा करते हैं, बहुत सारा पैसा खर्च कर देते हैं हम लोग जाकर हॉस्पिटल्स में, बड़े-बड़े डॉक्टर्स के पास जाकर, पर हमारा मरीज जो है वो नहीं ठीक हो पाता। तो एक बारी ज़रूरी है ये भी, क्योंकि आयुर्वेद जो हमारे ग्रंथों में भी लिखा गया है, तो इस पे एक बारी भरोसा करना बहुत ज़रूरी है।
तो चंडीगढ़ में जो अभियान शुरू हुआ था, अब गुड़गांव, अमृतसर, दिल्ली, जलंधर, जयपुर, पटियाला, संगरूर, कई शहरों में हिम्स शुरू हो चुका है। हिम्स की ब्रांचेस शुरू हो चुकी हैं। अब हमें सिर्फ आपकी मदद चाहिए। भाई rajiv dixit की याद में ये हिम्स शुरू हुआ था। भाई rajiv dixit चाहते थे पूरे विश्व में आयुर्वेद का डंका बचे, आयुर्वेद की वजह से भारत विश्व गुरु बने। हमें आपकी मदद चाहिए। हर किडनी पेशेंट, लीवर फेल के पेशेंट और कैंसर के पेशेंट तक इस वीडियो को पहुंचाइए और भारत को विश्व गुरु बनाने में हमारी मदद कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।